मेरा नमस्कार दोस्तों मेरा नम संदीप है आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है टेक रेडर इंदी में तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फोन में जो है क्विक सेटिंग का किस्टिमाइजिशन कैसे कर सकते हो जैसे आप फोन यहां पर जैसा आपको मिलता है बस वैसा ही आपको मतलब यूज करना पड़ता है जब तक मोबाइल है तो ऐसे में अगर आपको कुछ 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 कमाइजिशन चाहते हैं कि मतलब यह रो या फिर कॉलम जो है 4 y6 का या फिर 7 y6 का या पिर जादा संख्यां या उसे भी दबा दें और वी इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए तो सबसे पहले आपको अपने फोन के सेटिंग में जाना पड़ेगा और सेटिंग में जाने के बाद कुछ कस्टिमाइजिशन का ओप्शन मिलेगा तोwegg, dot extra जैसे है यहाँ पे दूट एक्स्ट्र आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे third numbers पे quick setting है तो नॉर्मली quick setting आपको click करना है और यहाँ पे quick setting पे जाने के बाद आपको नीचे आपको मिलेगा QS, row and column तो यहां पर आप अपने तरीके से जैसे आप चाहते हो, जितना का row या column बनना चाहते हो, वो आप आगे बढ़ा सकते हो उसके बाद आपका ये changes हो जाएगा और वैसे अब यहां पर एक बात आजाती है किया फिर ये option हमें कैसे मिलेगा तो यहां पे option को लाने के लिए आपको description में एक video मिलेगा जिसमें की आप जैसा कि आपने दिखा यह modification मेंने की अपने phone में यह मेरा quick setting पूरा customized हो चुका है बहुत ही जादा यहां पे icons आचुका है 6x7 का तो इस तरह से आप जेतने का चाहते हो quick setting में यह toggles को लाना यह switch को लाना उतना आप बढ़ा सकते हो अपने मर्जी से तो ऐसे मैं आपको setup करना पड़ेगा और इस वीडियो में मैंने बताया है कैसे .os को install करना है अपने phone में तो उस वीडियो को चेक कर लीजेगा उसके बाद जो आप अपने phone को कस्टमाइज कर पाओगे और यहां पर आपको बहुत एडवांटेज होने वाला है इसे इंस्टॉल करने के बाद क्योंकि यहां पर बहुत सारा कस्टमाजिसन आपको मिल जाएगा वैसे अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटा बटन दबा दें थैंक्स वर वाचिंग